हलो एवरिवन आप सब लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और आज हम बना रहे जा रहे हैं सूजी के लड़ू जो भी बिगर खोवे के और बहुत ही टेस्टी है हलवाई जैसे हैं तो सबसे पहले मैंने लिया है एक कप सूजी और उसी के अकोडिंग दिया ह रहेंगे और मैंने खोवे स्वारी दूद को थोड़ा सा गाड़ा कर ले आप चाहें तो नौर्मल दूद भी ले सकते हैं इलाइची को कूट के मैंने इसके अंदर डाल दया जब हम स्टिम करेंगे सूजी को तो उसका फ्लेवर इलाइची का बहुत अच्छा है और से आपको हलके हलके हाथों से पूरे दूद में अच्छे से मिक्स कर लेना है अब मैंने इस कंटेनर में जो दूद और सूजी को मिक्स करा था इस कंटेनर में मैं डाल दूँगी और दूसरी तरफ मैंने जो इडली का साचा होता है उसमें पाने डाल के स्टिम होने के लिए रख दिया था आप इस डब्र को हम इस्टिम होने के लिए रख देंगे कम से कम आदे घंटे के लिए रखेगा ताकि सूजी अच्छे से स्टिम हो जाए जब पूरी सूजी ठंडी हो जाएगी फिर हम mixी में पीस लेंगे इस Vamp से में मिक्षी में इसको पिकाल लेंगे। teenage Πिक डालाए। से जब फैसे मोटा से नो चाए दाल सकते हैं इस में किसा हुआ कोप्डन डाला है आपके आपके बादान डाला आपक्त जो भी ड्राइफूट वो डाल सकते हैं अब दीरे-दीरे इसके पूरे लड्डू बना लोंगी इस टाइब से आपको लड्डू बना लेना है देखिए मेरे पूरे लड्डू बनके तयार हो गए है और आप खाके जरूर बताइएगा जो मुझे फिडवेक देजेगा कैसे लगे आपको मुझे भीगर खोवे के लड्डू